दोस्तों आपका जीतना बेहद जरूरी है क्योंकि बहुत सारे लोग आपकी हार का इंतजार कर रहे हैं। तो मेरे सीएलसीएन हारना नहीं है कि दौड़ लगी है शेरों की, मेरे सीएलसीएन शेरों की दौड़ लगी है शेरों की, एम्स दिल्ली तेरा ठिकाना है, दौड़ लगी है शेरों की, एम्स दिल्ली तेरा ठिकाना है, मत रुक राही बीच में, मत रुक राही बीच में, टॉप रैंक तुझको पाना है। तो दोस्तों इसी कड़ी में मैं हूं रणवीर जाखड़, टीम CLC CLC से अपन बात कर रहे हैं दोस्तों फुल सिलेबस पेपर की। अपना दंगल आज हुआ है फाइव नंबर, पांचवा दंगल है दोस्तों, नौ जुलाई है आज। इस दंगल के बाद में आपके दंगल बचेंगे मात्र पांच, यानी कि टोटल आपके दस दंगल CLC करवा रही है। ग्यारहवां दंगल आपको ठोक कराना है दोस्तों NEET में, ठीक है। चलो सवाल करते हैं दोस्तों, which of the following are antiseptic. Antiseptic के लिए दोस्तों आपको क्लास में ट्रिक लिखाई गई थी, कौन सी है भला? Financially independent, financially independent person, S I D B B, S I D B B, ठीक है, financially independent person S I D B B. तो एफ का मतलब क्या है? फ्यूरासिन, फ्यूरासिन, ठीक है। आई का मतलब क्या है? टिंचर ऑफ आयोडीन, यानी कि आयोडीन टिंचर मैं लिख रहा हूं, ठीक है, आयोडीन टिंचर। पी का मतलब क्या है दोस्तों? फिनोल, फिनोल यानी कि पॉइंट टू परसेंट सॉल्यूशन दोस्तों एंटीसेप्टिक का काम करता है और वन परसेंट सॉल्यूशन डिसइंफेक्टेंट का काम करता है दोस्तों। एस का मतलब क्या है? सोफ्रामाइसिन, सोफ्रामाइसिन। और आई का मतलब क्या है दोस्तों? आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म। डी का मतलब क्या है दोस्तों? डिटोल। डी का मतलब क्या है? डिटोल। डिटोल में क्या होता है दोस्तों? सीटी। सी का मतलब क्या है? क्लोरोजाइलिनोल। और टी का मतलब क्या है दोस्तों? टर्पिनियोल, ठीक है। और बी का मतलब क्या है? बाइथायोनल, ठीक है। एंटीसेप्टिक के रूप में यूज करते हैं दोस्तों सोप में, यानी कि साबुन में। तो यहां पे क्या है? बाइथायोनल, बाइथायोनोल। और इसकी बात करें तो दोस्तों क्या है? Boric acid. कौन है भला? Boric acid. ये भी कैसी होती है दोस्तों? एनसीईआरटी कहती है एंटीसेप्टिक है, ठीक है। तो कौन कौन दे रखा है दोस्तों? सोफ्रामाइसिन दे रखा है, आयोडोफॉर्म भी दे रखा है, डिटोल भी दे रखा है, फ्यूरासिन भी दे रखा है, नेम्ब्यूटेल और सेरोटोनिन दोस्तों क्या है भला? ये ट्रांक्विलाइजर हैं। क्या है? ट्रांक्विलाइजर हैं। इसका मतलब वन टू थ्री फोर आ जाएगा अपना आंसर, वन टू थ्री फोर, यानी कि सेकंड आंसर is right, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को सवाल दे रखा है सेवेंटी फाइव नंबर, बेहद ही प्यारा सवाल दोस्तों, एनसीईआरटी बेस्ड सवाल है सारे के सारे।
तो अपने को क्या दे रखा है, एसिटिलीन दे रखी है दोस्तों। एसिटिलीन को आप क्या करिए दोस्तों, रेड होटों से लगाइए, लगा दो रेड होट एफी ट्यूब दे रखी है दोस्तों। एफी ट्यूब में डालोगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों, बेंजीन का फॉर्मेशन हो गया। अपनी क्या बन गई, बेंजीन। बेंजीन की किसके साथ रिएक्शन करवानी है दोस्तों, ये अपने को ए मिला। अब इसकी रिएक्शन कंसंट्रेट H2SO4 और कंसंट्रेट HNO3 यानी कि नाइट्रेशन करवा दो दोस्तों। नाइट्रेशन करवाओगे तो इसमें इलेक्ट्रोफाइल क्या पाओगे, NO2 positive, electrophilic substitution reaction हो जाएगी दोस्तों। क्या मिल जाएगा आपको, नाइट्रोबेंजीन का फॉर्मेशन हो गया। फिर आपको क्या कह रहा है दोस्तों, FeHCl डाल दो। FeSCl डालोगे तो दोस्तों क्या बन जाएगा, यानी कि नाइट्रोबेंजीन किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, एनिलीन में कन्वर्ट हो जाएगी। आपका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, एनिलीन, यानी कि फोर्थ आंसर। यस नो, यस दोस्तों। आगे बढ़िएगा, कौन सा सवाल दे रखा है, 76 नंबर सवाल। क्या कह रहा है दोस्तों, which of the following set contains only nucleophile. Nucleophile किसको बोलते हैं दोस्तों, जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नेगेटिव चार्ज डोनेट करने की पॉसिबिलिटी रखता है, टेंडेंसी रखता है, उसको अपन क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोफाइल। ठीक है, और इलेक्ट्रोफाइल कौन सा है दोस्तों, जो लोन पेयर एक्सेप्टर होते हैं। यानी कि इसकी बात करें तो दोस्तों ये क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, यानी कि ऑक्सीजन कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, ये इलेक्ट्रोफाइल होगा। NO2 positive कैसा है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल है। अमोनिया कैसा है, न्यूक्लियोफाइल है। इसका मतलब न्यूक्लियोफाइल आपने को ओनली न्यूक्लियोफाइल चाहिए थे, इसमें कुछ इलेक्ट्रोफाइल कुछ न्यूक्लियोफाइल है। यहाँ पे बात करें तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, न्यूक्लियोफाइल, सनम पे यानी कि सल्फर पे नेगेटिव चार्ज है दोस्तों, ये भी क्या है, न्यूक्लियोफाइल। और क्या दे रखा है अपने को, टर्सरी एमाइन दे रखी है, ये भी क्या है, न्यूक्लियोफाइल। इसका मतलब ये जो सेकंड वाला है वो क्या है, न्यूक्लियोफाइल का सेट है। आगे बढ़िए, क्या दे रखा है, BF3 क्या दे रखा है दोस्तों, इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसका मतलब ये भी इलेक्ट्रोफाइल है। N3 negative क्या है दोस्तों, न्यूक्लियोफाइल है। एन NH नेगेटिव क्या है दोस्तों, ये न्यूक्लियोफाइल है। और इसकी बात करें तो ये क्या है, CH3 यानी कि CH3CH2 positive ethyl carbocation दे रखा है, ये कैसा है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल है। तो इसका मतलब इसमें दो इलेक्ट्रोफाइल एक न्यूक्लियोफाइल, ये अपना आंसर नहीं हो सकता। इसमें देखें ये दो इलेक्ट्रोफाइल है और एक क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, इसका मतलब न्यूक्लियोफाइल सेट पूछा गया था, कौन सा है दोस्तों, सेकंड है। इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 77 नंबर सवाल। 77 नंबर सवाल दोस्तों ये एनसीईआरटी के डब्बे में से उठाया हुआ सवाल है, यानी कि 11th का है। ठीक है, तो देख लीजिएगा दोस्तों, in which of the following covalent bonds heterolytic fusion की बात कर रहा है दोस्तों, कौन सा ऐसा है जो क्या है, इनकरेक्टली है। तो देख लो दोस्तों कौन सा ऐसा कमीना है जो इनकरेक्ट शो हो रहा है। सनम के ऊपर क्या आ रहा है दोस्तों, नेगेटिव चार्ज, यानी कि जिसकी ईएन ज्यादा होगी उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा और जिसकी ईएन कम होगी उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे सल्फर की ईएन क्या है, यानी कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज ऐसे ही तोड़ेंगे अपन तो इसके ऊपर नेगेटिव और इसके ऊपर पॉजिटिव, ये सही दे रखा है दोस्तों। सीएन के ऊपर नेगेटिव और कार्बन के ऊपर पॉजिटिव, ये भी सही दे रखा है। कॉपर है दोस्तों, कॉपर कैसा है, मेटल है, इसका मतलब कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आएगा, ये भी सही दे रखा है दोस्तों। और यहाँ पे क्या है दोस्तों, उल्टा दे रखा है, यानी कि बी आर क्या है, मोर ई एन एटम वाला है, इसके ऊपर नेगेटिव आएगा और इसके ऊपर क्या आएगा, पॉजिटिव। इसका मतलब इनकरेक्टली बात हुई थी दोस्तों, कौन सा है भला, फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों क्या आ जाएगा, 78 नंबर सवाल क्या पूछा गया है दोस्तों, which of the following is an antacid. Antacid की बात हो रही है दोस्तों, ठीक है, प्रति एसिड ड्रग्स की बात हो रही है दोस्तों, कौन सी है भला एंटासिड की अगर अपन बात करें तो कौन कौन मिलती हैं दोस्तों। एक तो अपने मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, अपने अगर प्राचीन काल की बात करें यानी कि दादा परदादा के टाइम पे मेडिसिन इतनी ज्यादा थी नहीं, तो इसलिए उसका सॉल्यूशन पिलाया जाता था मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का, ठीक है, और क्या पिलाया जाता था, सोडियम बाइकार्बोनेट का, इनका सॉल्यूशन पिला देते थे, जिसको अपने क्वांटिटी फिक्स नहीं होती थी तो पेट के अंदर एसिड बिठा वो तो ही वो अपनी बेइज्जती महसूस करता था कि मैं अंदर ज़्यादा अगर बेस पी लिया तो क्या है, acid acid base acid base, इस चक्कर में क्या हो जाते थे, वहां पेट में अल्सर हो जाते थे, फिर इस उस हिस्से को काट कर निकाल दिया जाता था। ठीक है, तो उसके लिए उसके बाद में क्या बनी अपने मेडिसिन, तो ये भी क्या है, एंटासिड ही है। ठीक है, मेडिसिन कौन सी आई अपने, अगर अपने एंटासिड की बात करें तो A to Z return to college, A to Z return to college, return to college, ठीक है, A to Z return to college से आप याद कर सकते हो। ए का मतलब क्या है, एंटासिड ही है। जेड का मतलब क्या है दोस्तों, जेनटेक है, क्या है भला, जेनटेक। आर का मतलब क्या है दोस्तों, रेनिटिडीन है, क्या है भला, रेनिटिडीन, ठीक है, रेनिटिडीन आ गई। और टी का मतलब क्या है दोस्तों, टेगामेट है, क्या है भला, टेगामेट। और सी का मतलब क्या है दोस्तों, सिमिटिडीन है, क्या है भला, सिमिटिडीन, ठीक है। अब देखिए ये दोनों मेडिसिन एक ही है, ये दोनों मेडिसिन एक ही है, ठीक है, जेंटेक और रेनिटिडीन एक ही है और टेगामेट और सिमिटिडीन एक ही है। नोर एथिंड्रोन, नोर एथिंड्रोन कौन सी होती है दोस्तों, ये तो नो इनो यानी कि कौन सी है भला, एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स है दोस्तों, तो इसका मतलब ये अपना आंसर नहीं होता। फेनलजीन जिसको नार्डिल भी बोलते हैं प्यार से, ये कौन है दोस्तों, ये आपकी ट्रांक्विलाइजर है, ठीक है। और रेंटिडीन ये दोस्तों अपनी क्या है, एंटासिड है। डिटोल, डिटोल कैसी होती है दोस्तों, एंटीसेप्टिक होती है। बोरो प्लस एंटीसेप्टिक क्रीम स्वाहा वो होती है। इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, एंटीसिड की पूछी थी, इसका मतलब कौन सा आ जाएगा, थर्ड आंसर, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो 79 नंबर सवाल अपने क्या कह रहा है दोस्तों, Amide linkage is present in which of the following biodegradable polymer. अब बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर आपको दे रखा है दोस्तों एनसीईआरटी में लास्ट में दो, कौन कौन से दे रखे हैं बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर की अगर अपन बात करें तो उसमें है एक तो पीएचबीवी, उसमें तो क्या बनता है दोस्तों, एस्टर लिंकेज बनता है। एक दे रखा है नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स दे रखा है, उसमें क्या बनता है, एमाइड यानी कि पेप्टाइड बॉन्ड बनता है, ठीक है। यानी कि पीएचबीवी में तो एस्टर काम आता है दोस्तों, एस्टर यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड दिया होता है, यानी कि पीएचबीवी का मतलब क्या हो गया, पॉलीहाइड्रोक्सी, पॉलीहाइड्रोक्सी ब्यूटिरेट को बीटा हाइड्रोक्सी, यानी कि बीटा लगता है ना, बीटा हाइड्रोक्सी और वेलेरेट, ठीक है, यानी कि एक तो वेलेरिक एसिड यानी कि बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरिक एसिड और एक क्या होता है बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरिक एसिड, ठीक है। इन दोनों का क्या होता है दोस्तों, पॉलीमराइजेशन करवा देते हैं तो एस्टर बनता है। कहने का मतलब नाइलॉन टू और नाइलॉन सिक्स की अगर अपन बात करें तो दोस्तों ये एनसीईआरटी का लास्ट एग्जांपल, यानी कि क्या दे रखा है बायोडिग्रेडेबल। एक तो अपने को क्या दिया होता है दोस्तों ग्लाइसिन, ये तो आपकी क्या हो गई दोस्तों ग्लाइसिन, और दूसरी क्या लेते हैं इसमें एमिनो कैप्रोइक एसिड यूज करते हैं। एमिनो कैप्रोइक एसिड यानी कि सी एच टू, यहाँ पे आप फाइव लगा दो और यहाँ पे क्या दे दो सी डबल ओ एच, ठीक है। ये एमिनो कैप्रोइक एसिड और ये आपका ग्लाइसिन है, इसका ओ एच और इसका एच निकाल दो दोस्तों, और ये इसका एच किसी और के साथ और इसका ओ एच किसी और के साथ, तो ये अपने जो बनता है वो क्या मिला है दोस्तों, ये कंडेंसेशन पॉलीमर है यानी कि C H two double bond biodegradable का एग्जांपल है। एन सी एच टू यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों फाइव और यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, ये क्या है दोस्तों नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स। इसमें कौन सा बॉन्ड मिला है दोस्तों, पेप्टाइड बॉन्ड यानी कि एमाइड बॉन्ड मिला है, एमाइड बॉन्ड एमाइड लिंकेज मिला है दोस्तों, तो कौन सा आ जाएगा आपका आंसर सेकंड। सेलुलोज की अगर अपन बात करें तो दोस्तों ये भी बायोडिग्रेडेबल ही है, ठीक है, नेचुरल पॉलीमर है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों सेलुलोज में क्या होता है भला, ऑक्सीजन लिंकेज होता है, यानी कि ग्लूकोज ग्लूकोज की आपस में बीटा डी ग्लूकोज की यूनिट्स आपस में क्या होती हैं, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से अटैच रहती हैं, ठीक है। स्टार्च की अगर अपन बात करें तो ये किसका पॉलीमर होता है, अल्फा डी ग्लूकोज का पॉलीमर, ये अल्फा का और ये क्या है बीटा डी ग्लूकोज का पॉलीमर है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने से पूछा गया था एमाइड लिंकेज, कौन सा आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों क्या दे दिया अपने को एट जीरो नंबर सवाल, क्या कह रहा है दोस्तों एट जीरो नंबर सवाल, ये दे रखा है इथाइल नाइट्रो कंपाउंड दे रखा है, तो नाइट्रो एथेन दे रखा है, तो नाइट्रो एथेन को लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से रिडक्शन करवा देंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा, यानी कि आपको मिल गई इथाइल एमाइन, ठीक है। इथाइल एमीन में आपने क्या डाल दिया, क्लोरोफॉर्म एंड बेस डाल दिया। ये कौन सा टेस्ट है दोस्तों, कार्बिल एमाइन टेस्ट। कौन सा है, carbyl amine test. Carbyl amine test यानी कि आइसोसाइनाइड मिल जाएगा यहाँ क्लोरोफॉर्म और थ्री के ओ एच के साथ में रिएक्शन करवा दो। एनसीईआरटी की बहुत ही खूबसूरत सी रिएक्शन है। सी एच टू यानी कि प्राइमरी एमाइन को आइडेंटिफाई करने के लिए भी यूज करते हैं, उसका टेस्ट भी है, तो क्या मिल जाएगा, आइसोसाइनाइड मिल गई, बैड स्मेल आएगी, साथ में क्या मिल जाएगा थ्री के ओ एच भी मिलेगी, साथ में थ्री के सी एल भी मिलेगी और साथ में क्या मिलेगा थ्री एच टू ओ के पानी के गिलास भी मिल जाएंगे, के सी एल मिलेगी, है ना। तो यहाँ पे अपने क्या मिला है दोस्तों, आइसोसाइनाइड मिला है, तो कौन सा आइसोसाइनाइड यानी कि फर्स्ट आंसर, ठीक है। तो बी अपने से पूछा गया था, बी अपन बता देंगे। नेक्स्ट अपन बात करें तो 81 नंबर सवाल क्या दिया हुआ है दोस्तों, 81 नंबर सवाल क्या कर रहा है, which of the following monosaccharide. दोस्तों अपने जितने भी सवाल इस पेपर में मैंने दिए हैं वो ज्यादा से ज्यादा वो सवाल दिए हैं कि लास्ट वाले चैप्टर को कंसिडर कर गया, किया गया है, ज्यादा से ज्यादा लास्ट वाले बायोमोलिक्यूल पॉलीमर, ठीक है, इन पे ज्यादा सवाल अपन दे रहे हैं।
इसकी अगर अपन बात करें तो विच ऑफ द फ्लोविंग, ऐसी बात नहीं है कि कोई भी टॉपिक अपने छोड़ा नहीं है, सारे टॉपिक अपने कवर किए हैं। तो which of the following monosaccharide units are obtained by the hydrolysis of lactose। अब आपने डाइसेकेराइड अपने एनसीईआरटी में तीन है, सुक्रोज है, माल्टोज है और लैक्टोज है, ठीक है। सुक्रोज में क्या होता है दोस्तों, alpha D glucose plus beta D fructose होता है, ठीक है। ये दोनों तो किसमें होती हैं, सुक्रोज में होती हैं। और माल्टोज की अगर अपन बात करें दोस्तों, माल्ट शुगर की अगर अपन बात करें तो उसमें क्या होते हैं, alpha D glucose plus alpha D glucose की यूनिट्स होती हैं। और लैक्टोज की बात करें तो इसमें दोस्तों बीटा यूनिट्स होती हैं, यानी कि beta D galactose, beta D galactose plus beta D glucose, ठीक है। तो beta D galactose plus beta D glucose, ये दोनों यूनिट किसमें होती हैं भला, लैक्टोज में होती हैं, ठीक है। बीटा डी वाली होती हैं दोनों, कौन सी हैं, बीटा डी। इसमें बीटा लिंकेज मिलता है दोस्तों, जिसका एनोमेरिक कार्बन, जिसका एनोमेरिक कार्बन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड में पार्टिसिपेट करता है उसी के नेम पे आ जाता है। यानी कि अगर अल्फा डी ग्लूकोज वाला है तो अल्फा वाला लिंकेज पार्टिसिपेट कर रहा है तो उसको अल्फा लिंकेज बोल देते हैं, अगर बीटा वाला पार्टिसिपेट कर रहा है तो उसको बीटा। तो इसमें दोनों बीटा पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसका मतलब इसको अपन क्या बोलेंगे, अगर कोई लिंकेज पूछ लेता है तो लैक्टोज में कौन सा लिंकेज है भला, बीटा लिंकेज है, ठीक है। गैलेक्टोज का कार्बन नंबर फोर, यानी कि इसका तो कार्बन नंबर फोर, इसका सॉरी गैलेक्टोज का कार्बन नंबर वन और ग्लूकोज का कार्बन नंबर फोर आपस में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से अटैच होते हैं, इसका कार्बन नंबर फोर और इसका वन है, ठीक है। गैलेक्टोज का कार्बन नंबर वन और ग्लूकोज का कार्बन नंबर फोर आपस में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से अटैच रहते हैं, ठीक है। तो इसमें ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन फ्री हो गया ना एल्डिहाइड, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग शुगर बोलेंगे, ठीक है। आगे बात करें तो कौन सा 82 नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, बेहद ही प्यारा सा सवाल। Dihedral angle is present in most stable, ठीक है, मोस्ट स्टेबल की बात हो रही है, कन्फॉर्मेशनल आइसोमर ऑफ इथेन। अब इथेन के आप दो कन्फॉर्मर बना सकते हो मेनली, कौन कौन सा भला, एक तो आपको क्या मिल जाएगा एच, एच और एच, और इसके नीचे अगर एच लगा देंगे तो इसमें डाईहाइड्रल एंगल क्या मिलेगा, जीरो, यानी कि एक्लिप्सेड फॉर्म हो गई, ठीक है। और दूसरी अपन क्या बना सकते हैं, इसको 60 डिग्री पे रोटेशन कर दो दोस्तों, कौन सी बन जाएगी, स्टेगर्ड फॉर्म बन जाएगी। अब यहाँ पे H, इनके बीच में H आ जाएँगे, H H क्या है दोस्तों, 60 डिग्री पर है, इसका मतलब इसमें टोरिजिनल स्ट्रेन मैक्सिमम है, एक्लिप्सिंग स्ट्रेन मैक्सिमम है, यानी कि बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर बिल्कुल पास पास में आ गए, इनमें दोनों में आपस में रिपल्शन होगा, तो repulsion force between bond pair bond pair, तो रिपल्शन यानी कि कौन सी हो गई इसमें, टोरिजिनल स्ट्रेन हो गई, टोरिजिनल स्ट्रेन हो गई तो इसकी स्टेबिलिटी कम हो गई, पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हो गई, स्टेबिलिटी डिक्रीज हो गई। जहां जिस घर में लड़ाई झगड़े ज्यादा होते हैं वहां पोटेंशियल एनर्जी शिखर पर रहती है और स्टेबिलिटी जीरो बटा सन्नाटा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने लड़ाई झगड़े नहीं करने हैं, इसका मतलब अपने से क्या पूछा गया है, स्टेबिलिटी पूछी गई है। तो स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी दोस्तों, इथेन की। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन क्या हो गए, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर दूर दूर हो गए, दूर दूर हो गए, तो इसका मतलब किसी प्रकार का कोई रिपल्शन नहीं है। कौन सा बॉन्ड एंगल आएगा, 60 डिग्री।
अब देखो ये जीरो डिग्री पे था, इसको आपने रोटेशन किया तो 60 डिग्री बन गया, इसको वापस 60 डिग्री पर रोटेशन करोगे तो यही बन जाएगी, इसको वापस डिग्री पे रोटेशन करोगे तो 60 डिग्री पे वापस यही मिल जाएगी। तो स्टेबल फॉर्म कौन कौन सी पे मिलेगी, 60 पे मिलेगी, ठीक है, और फिर क्या मिलेगी, 180 पे मिलेगी और 300 पे मिलेगी, ठीक है, इन तीनों पे मिलेगी। इन तीनों पे कोई अगर कोई दे रखा है तो वो आंसर है अपना, इसका मतलब 60 डिग्री दे रखा है, इसका मतलब थर्ड आंसर, ठीक है। अपने NEET 2021 में सवाल पूछा गया था, लिस्ट टेबल का पूछा गया था जिसमें जीरो डिग्री आंसर था, याद करो, धुंधला धुंधला आपको याद आ रहा होगा, ठीक है। फिर अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 82 के बाद में 83 नंबर सवाल देखिए, order of S N two reaction among the following compounds, जो आपको कंपाउंड दे रखे हैं उसमें एस एन टू की रिएक्टिविटी पूछी है, इसका मतलब steric crowding increase, reactivity S N two की क्या हो जाएगी दोस्तों, डिक्रीज हो जाएगी। तो देख लो दोस्तों, यहां पे अगर अपन बात करें तो ये कौन सा है, वन डिग्री इथाइल है। यहां पे बात करें तो दोस्तों क्या है, ये भी वन डिग्री है। यहां पे क्या है, सुपर वन डिग्री, यानी कि वन डिग्री में काउंट करेंगे। ये कौन सा है दोस्तों, स्टेरिक क्राउडिंग बहुत ज्यादा रखने वाला है, यानी कि थ्री डिग्री। तो इसकी रिएक्टिविटी क्या मिलेगी दोस्तों, सबसे कम मिलेगी। क्यों? क्योंकि क्राउडिंग ज्यादा है तो न्यूक्लियोफाइल इसके अटैक नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा तो इसका मतलब इसमें एलिमिनेशन होने के चांसेस ज्यादा हो गए, ठीक है। तो एस एन टू रिएक्शन को ये फेवर नहीं करता, ये सबसे ज्यादा करेगा क्योंकि क्राउडिंग जितनी कम होगी न्यूक्लियोफाइल उछल कूद करता वो उसके ऊपर जल्दी अटैक करेगा। इसका मतलब कौन आएगा दोस्तों, थर्ड। थर्ड में क्राउडिंग सबसे कम है। उसके बाद में इन दोनों में ये भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है। इसमें तो देखो इथाइल की, यानी कि इथाइल पे है तो मिथाइल बच गया ओनली ऑन, सी एस थ्री की क्राउडिंग होगी, और इसमें इसको हटा दो और इसमें आइसोप्रोपाइल ग्रुप बल्कि ग्रुप हो गया, इसका मतलब इसमें क्राउडिंग ज्यादा होगी, तो रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा किसका होगा, फर्स्ट का ज्यादा होगा, और उसके बाद में किसका नंबर आएगा, सेकंड का, और फोर्थ का सबसे लास्ट। इसका मतलब थ्री वन टू फोर्थ कौन सा हो गया दोस्तों, थ्री वन सेकंड और फोर्थ, यानी कि सेकंड आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, फोर्टी एटी फोर नंबर सवाल देखिएगा, मोस्ट बेसिक की बात की है दोस्तों, मोस्ट बेसिक कौन सा है, बेसिक सेंस सबसे ज्यादा किसकी है, बेसिक सेंस अपने बात करें तो दोस्तों क्या है, अगर मान लो सी एस थ्री दे रखा है, कुछ नहीं दिया होता तो इसका मतलब एक्वस सॉल्यूशन मानते हैं, ठीक है। अगर गैसियस स्टेट में पूछेगा तो दोस्तों आपको लिख कर देगा गैसियस स्टेट में, है ना। तो यहाँ कुछ नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब एक्वस स्टेट में माना जाता है। तो सी एस थ्री दे रखा है तो अपन क्या यूज करते हैं दोस्तों, इक्कीस तीस का इस्तेमाल करते हैं, और एथाइल दे रखा है तो किसका इस्तेमाल करते हैं, तेईस दस का यूज करते हैं। ये अपने को क्या दे रखा है, बेंजील अमाइन दे रखा है। बेंजील अमाइन को अगर अपन बनाएंगे तो क्या बना देंगे, बेंजीन सी एच टू और N S two, benzyl group इसी को बोलते हैं दोस्तों, बेंजाइल अमीन। इथाइल अमीन की अगर अपन बात करें तो क्या दे दी, C S three C H two और एन एस टू दे दिया दोस्तों। इन दोनों में से ये ज्यादा बेसिक हो गया, क्यों, क्योंकि इसका माइनस आई इफेक्ट हो गया। इसकी अगर अपन बात करें तो एनिलीन, एनिलीन सबसे अपने आप को गिरा हुआ महसूस कर रहा है, क्यों, क्योंकि इसका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसमें पार्टिसिपेट कर रहा है, कॉन्जुगेशन में, तो ये तो कॉन्जुगेशन में बिजी हो गया, इसका मतलब डोनेटिंग पावर इसकी कम हो गई, ठीक है। लास्ट में क्या दे रखा है, डाई इथाइल, डाई इथाइल एमाइन की अगर अपन बात करें तो दोस्तों यहाँ पे टू डिग्री आ गया, तो टू डिग्री की क्या होगी दोस्तों, सबसे ज्यादा होगी, क्योंकि प्लस आई वाला ज्यादा होगी तो सबसे ज्यादा टू डिग्री वाले की मिलेगी, फिर इसकी, फिर इसकी, और सबसे लास्ट में एनिलीन खिसकी दोस्तों। ठीक है, तो कौन सा, diethyl amine is more basic than other. ठीक, नेक्स्ट इसी कड़ी में आग, आगे बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 85 नंबर सवाल। देखो बहुत ही प्यारा सा सवाल है ये, प्यूरिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक CHEMISTRY का सवाल है। ठीक है, ये एनसीईआरटी से हूबहू उठाई हुई लाइन है। Chloroform and aniline can be easily separated by the technique. कौन सी टेक्निक ऐसी है जिसके इस्तेमाल से क्लोरोफॉर्म और एनिलीन को सेपरेट कर सकते हो? क्लोरोफॉर्म और एनिलीन को सेपरेट करने के लिए आपको पता है क्लोरोफॉर्म का बीपी, अगर जिसका बीपी में डिफरेंट बहुत ज्यादा हो, यानी कि मोर देन 50 या 50 से ज्यादा हो, तो इसका मतलब आप इसको हीट करके क्या कर सकते हो, सेपरेट कर सकते हो। यानी कि जनरली अपन उन दोनों को हीट करेंगे, हीट करेंगे तो जिसका बीपी कम होगा वो जल्दी भाग जाएगा। तो क्लोरोफॉर्म और एनिलीन में अगर अपन बात करें तो इनके बीपी में डिफरेंस ज्यादा होता है, डिफरेंस ज्यादा है इसका मतलब ये जल्दी क्या हो जाएंगे, सिंपल डिस्टिलेशन से ही अगर अपन नॉर्मल हीट करेंगे तो भी ये क्या हो जाएंगे, दोनों सेपरेट हो जाएंगे। ठीक है, तो इनका बीपी आपको दे रखा है एनसीईआरटी में। ठीक है, तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो इसका अप्रोक्सीमेट की अगर अपन बात करें तो इकसठ या साठ डिग्री के आसपास होता है। ठीक है, डिग्री सेल्सियस होता है। और इसकी अगर अपन बात करें तो अप्रोक्सीमेट 180 के आसपास होता है। तो इसका मतलब इन दोनों में बीपी में डिफरेंस बहुत ज्यादा हो गया। डिग्री की बात कर रहा हूं, इसमें प्लस टू सेवेंटी थ्री ऐड कर लेना, केल्विन में आ जाएगा। तो इसकी अगर अपन बात करें तो इसका अप्रोक्सीमेट कितना दे रखा है, sixty one, sixty, sixty one के आसपास, और इसका वन एटी के आसपास, यानी कि वन एटी फोर भी है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो डिफरेंस कहने का मतलब क्या है, इनमें ज्यादा है, ज्यादा है तो सिंपल डिस्टिलेशन से हीट करके क्या कर सकते हो दोस्तों, इनको सेपरेट कर सकते हो। तो आंसर अपना कौन सा आ जाएगा, साधारण डिस्टिलेशन। ठीक है, फिर अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, 86 नंबर सवाल। देखिएगा क्या कह रहा है दोस्तों, एल्कोहलिक केवच आपको दे रखे हैं। एल्कोहलिक केवच से क्या बना सकते हो दोस्तों, सेजफ एल्कीन मेजर प्रोडक्ट बनती है, आपको पता है। ये अल्फा है और ये क्या है दोस्तों, बीटा, और इधर भी क्या दे रखा है, बीटा। ठीक है, वो एल्कीन बनाएंगे जो मोर स्टेबल होगी, यानी कि मोर स्टेबल होगी। तो कौन सी एल्कीन बना सकते हो दोस्तों, ये NaOH इसके ऊपर भी अटैक कर सकता है, एल्कोहलिक KOH भी है, एल्कोहलिक NaOH भी है, अपने एनसीईआरटी में NaOH लिखा हुआ है, है ना, ये इसके ऊपर अटैक करेगा OH नेगेटिव। ठीक है, तो क्या बन जाएगा, ये भी H जा सकता है और ये वाला भी H जा सकता है। तो दोस्तों क्या बनेगा, एक तो आपने ये वाली एल्कीन बना दी, यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे सी एस थ्री, और एक आपने कौन सी एल्कीन बना दी, ये वाली, यहाँ पे C S three, C H double bond C H two. बताओ मेजर प्रोडक्ट कौन सी बनेगी, ये वाली बनेगी, क्योंकि इसमें बेंजीन रिंग के साथ कॉन्जुगेशन भी है और अल्फा एच कितने हैं, सिक्स। इसकी बात करें तो इसके पास कॉन्जुगेशन भी नहीं है और अल्फा एच भी कितना है दोस्तों, वन है। इसका मतलब ये होपमन एल्कीन माइनर प्रोडक्ट बनेगी और मेजर प्रोडक्ट कौन सा बनेगा दोस्तों, सेजफ एल्कीन मेजर प्रोडक्ट बनेगी। ठीक है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है, 87 नंबर सवाल। 87 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, नाइट्रोबेंजीन दे रखी है, FeSCl के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों, एनिलीन। पीछे एक सवाल दिया हुआ था वो अलग सवाल था, ये अलग सवाल है, क्योंकि पूछ, पूछने का तरीका क्या होगा, हो सकता है ठीक है कि ये दोनों सेम हो और ये क्या है अलग है, सवाल अलग हो गया। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो एनिलीन हो गई, एनिलीन की इसके साथ वन मोल के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों, क्या मिल जाएगा आपको, टू डिग्री एमाइन का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, ये मिला एन मिथाइल एनिलीन का फॉर्मेशन हो गया। अब नाइट्रस एसिड दे रखा है दोस्तों, नाइट्रस एसिड क्या काम करता है, one degree two degree three degree amine को सेपरेट करने के लिए यूज करते हैं अपन। वन डिग्री एमाइन की अगर अपन बात करें दोस्तों तो आपको पता है एलिफेटिक दे रखा है तो वो किसका फॉर्मेशन कर देगी, यानी कि एन टू रिलीज कर देगी, एल्कोहल बना देगी। और अगर एरोमेटिक एमाइन दे रखी है तो वो क्या बना देगी, बेंजीन डाइएजोनियम सोल्ट में कन्वर्ट कर देगी। और बेंजीन डाइएजोनियम सोल्ट जो होता है वो स्टेबल एट रूम टेम्परेचर, यानी कि रूम टेम्परेचर पर ड्यू टू रेजोनेंस क्या है वो स्टेबल है, ठीक है, और एलिफेटिक वाला स्टेबल नहीं होता है इसलिए वो एन टू रिलीज कर देता है। और टू डिग्री एमाइन की अगर अपन बात करें, चाहे वो एलिफेटिक हो चाहे वो एरोमेटिक हो, क्या काम करती हैं दोस्तों, टू डिग्री एमाइन क्या काम करती हैं, नाइट्रस एसिड के साथ में येलो ऑयली लिक्विड का फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है। और थ्री डिग्री एमाइन आपको पता ही है दोस्तों किसका फॉर्मेशन कर देगी, थ्री डिग्री एमाइन सोल्ट का फॉर्मेशन कर देगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ये टू डिग्री, टू डिग्री वाला है, टू डिग्री है तो इसका मतलब एनओ पॉजिटिव मिलता है यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल, ये इसके ऊपर अटैक करेगा, क्या मिल जाएगा एन नाइट्रोसो, क्या मिल जाएगा दोस्तों एन नाइट्रोसो एन मिथाइल और एनिलीन का फॉर्मेशन हो गया, यानी कि येलो ऑयली लिक्विड बनाती है दोस्तों, येलो ऑयली लिक्विड का फॉर्मेशन हो गया, इसका मतलब ये टू डिग्री एमाइन इसका फॉर्मेशन करेगी। कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 88 नंबर सवाल। देखो दोस्तों 88 नंबर सवाल बेहद ही प्यारा सवाल है, कार्बोनिल कंपाउंड का है। देखो तो कार्बोनिल कंपाउंड ये कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, आपको शकल देखकर याद आ रही होगी कि क्रोमिक क्लोराइड दे रखा है, सी एस टू दे रखा है, उसके बाद में हाइड्रोलाइसिस करवा रहा है। तो पहले क्रोमिक क्लोराइड के साथ में ऑक्सीडेशन करवाओगे दोस्तों तो क्या है, मिथाइल बेंजीन, मिथाइल बेंजीन का ऑक्सीडेशन करवा रहे हो दोस्तों तो क्या मिल जाएगा, सी एच यहाँ पे ओ, सी आर यहाँ पे ओ एच, सी एल की टू की ओवरऑल की ट्वाइस। ये क्या बन गया दोस्तों, क्रोमियम कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो गया। फिर इसका हाइड्रोलाइसिस करवाने की बात हुई, अब इसका हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो दोस्तों किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि बेंजल्डिहाइड बन गया दोस्तों। अब इस बेंजल्डिहाइड में आपने क्या डाल दिया दोस्तों, NaOH डाल दिया। NaOH डालोगे तो कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, ये आपकी रिएक्शन है किन्नाजाओ रिएक्शन, यानी कि कैनिजारो रिएक्शन। कैनिजारो रिएक्शन एक का ऑक्सीडेशन कर देगी, एक का रिडक्शन कर देगी, तो इसी में खुद का क्या कर देगी दोस्तों, रिडक्शन कर देगी, और इसी का ही डिसप्रोपोनेशन रिएक्शन होगी दोस्तों, एक का ऑक्सीडेशन एक का रिडक्शन, यानी कि क्या बन जाएगा, सी डबल ओ नेगेटिव और एन ए पॉजिटिव। एन ए दे रखा है तो एन ए लगा दो, तो एक तो बेंजाइल अल्कोहल बन गया और एक क्या बन गया, सोडियम बेंजोएट बन गया। अपने से क्या पूछा है दोस्तों, ये पूछा है बेंजाइल अल्कोहल, तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, थर्ड आंसर, ठीक है।
तो अपना आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है अपने को 89 नंबर सवाल, बहुत ही प्यारा सा सवाल है एनसीईआरटी का। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों आईयूपीएसी नेम पूछा गया है अपने से। आईयूपीएसी नेम की बात करें तो सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। उस जो अपन सेलेक्ट कर रहे हैं उसमें मेन फंक्शन ग्रुप होना चाहिए, मेन फंक्शन ग्रुप नहीं है तो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड का ख्याल रखा जाता है, उसके बाद में सब्स्टिट्यूएंट भी देखा जाता है, ठीक है। तो देखो मेन चेन में नंबर ऑफ कार्बन देखो वन टू थ्री फोर, ठीक है, one two three four, one two three four, ये भी तो कार्बन ही है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे बी आर भी लगा हुआ है, इसका मतलब अगर ये मेन चेन सेलेक्ट कर लेते हो तो सब्स्टिट्यूएंट आपको कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट यानी कि बी आर किसके ऊपर है, सी एच टू के, ठीक है। आपकी एनसीईआरटी ये भी कहती है कि बी आर को मेन चेन में काउंट करना है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो वन टू थ्री फोर, अब आप नंबरिंग करोगे, नंबरिंग किस ओर से करेंगे, जिस ओर से डबल बॉन्ड को लेस नंबर मिले, इधर से भी सेकंड नंबर, इधर से भी सेकंड नंबर। फिर आप क्या देखेंगे कि सब्स्टिट्यूएंट को लेस नंबर मिले, अगर अपन इधर से कर रहे हैं तो वन टू थर्ड नंबर पे बी आर सी एस थ्री आ रहा है, इधर से कर रहे हैं तो फर्स्ट नंबर पे बी आर आ रहा है, इसका मतलब नंबरिंग अपन उधर से करेंगे जिधर से डबल बॉन्ड के साथ साथ सब्स्टिट्यूएंट को भी लेस नंबर मिल जाए। ये क्या है दोस्तों, ब्रोमो, और ये क्या है दोस्तों, मिथाइल है। तो अल्फाबेटिक में सेट कर दो दोस्तों, वन नंबर पे कौन आ रहा है, ब्रोमो, टू नंबर पे मिथाइल, और कितने कार्बन है टोटल, फोर कार्बन है, यानी कि ब्यूट, टू नंबर पे ईन है, तो देख लो कौन मिली, two butene, one bromo, two methyl, two butene. ये अपना कौन सा हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो गया सेकंड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों कौन सा सवाल, बेहद ही प्यारा सा सवाल जीओसी का, क्या कह रहा है दोस्तों, which of the following compounds is not aromatic. Aromatic कौन कमीना नहीं है दोस्तों। ये क्या है, टू पाई इलेक्ट्रॉन, यानी साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, four n plus two pi electron को फॉलो करता है वो एरोमेटिक है, ठीक है, अदरवाइज वो एंटी एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक है। अगर four n pi electron, four n pi electron को फॉलो करता है तो वो एंटी एरोमेटिक है, और नॉन प्लेनर है तो इसका मतलब वो नॉन एरोमेटिक है। इसमें देखिए दोस्तों टू पाई इलेक्ट्रॉन है और टू पाई इलेक्ट्रॉन है तो ये कैसे मिली दोस्तों, एरोमेटिक। इसमें देखो क्या है दोस्तों, फोर पाई इलेक्ट्रॉन है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, इसका मतलब ये कैसे मिल गई, anti aromatic. Six pi electron है दोस्तों, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, इसका मतलब ये एरोमेटिक। ये भी क्या है दोस्तों, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये भी क्या है, एरोमेटिक। तो एरोमेटिक कौन नहीं है दोस्तों, सेकंड वाला एरोमेटिक नहीं है, ये कैसा है, एंटी एरोमेटिक है, ठीक है। चलो ये था दोस्तों अपने पेपर सॉल्यूशन। पांच दंगल बचे हुए हैं, यानी कि पांच दंगल बचे हुए हैं, आपको ग्यारहवां दंगल दोस्तों NEET में है, आपको ठोक कर आना है। मस्त रहें, स्वस्थ रहें, all the best, good luck, जय CLC दोस्तों।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC team chemistry, आपके पास पांचवें दंगल का डिस्कशन यहाँ करने जा रहा हूँ। आपकी CLC आपके लिए हरदम तैयार है, एग्जाम तक आपका पूरा साथ देती है और उसी सीरीज में ये दंगल आपको पेपर यहाँ प्रोवाइड किए जा रहे हैं दस, और बिल्कुल ग्यारहवां अंक, जैसे आपको पहले भी अरोड़ा जी बता रहे थे, एकदम शुभ अंक के साथ ग्यारहवां दंगल आपको NEET के रूप में सत्रह तारीख को देना है। तो बस आपको CLC के साथ अपनी प्रिपरेशन का फाइनल टच यहाँ पे देना है। The correct values of ionization enthalpies आयनाइजेशन एंथैल्पी का करेक्ट वैल्यू यहाँ पे आपको देखना है, सिलिकॉन, फास्फोरस, क्लोरीन और सल्फर। तो यहाँ पे देखिएगा आयनाइजेशन एनर्जी सबसे कम किसकी होगी, एन पी टू की, उससे ज्यादा किसकी आएगी आपके एन पी फोर की, फिर आएगी एन पी थ्री की, फिर एन पी फाइव की। तो यहाँ तो क्लोरीन आ गया, यहाँ पे आपका फॉस्फोरस आ गया, यहाँ आपका सल्फर आ गया, यहाँ सिलिकॉन आ गया। तो इसके लिए तो सेवन एट जीरो आ जाएगा सबसे स्मॉल डेटा, फिर नाइन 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 इसके लिए आ जाएगा, ये इसके लिए आ जाएगा और बारह सौ छप्पन इसके लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला सिलिकॉन है तो सबसे स्मॉल डेटा पहले कंसीडर करो। फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस के लिए एक हज़ार बारह वाला डेटा, ये दो डेटा एक हज़ार बारह के हैं, तो बाकी ये दो तो गई। अब इन दो में से देखना है, तीसरा डेटा आपको किसका चाहिए, क्लोरीन का। क्लोरीन का कितना, बारह सौ छप्पन ये आ गया, तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, third. Next, consider the following information about element P and Q. तो आप यहाँ पे देखिए ये तो पीरियड नंबर दिया है, सेकंड पीरियड का है और ग्रुप नंबर कौन सा है, फिफ्टीन, तो ये आपका कौन है, नाइट्रोजन है। और नाइट्रोजन की वैलेंसी आपको पता है कितनी होती है, माइनस थ्री, तो ये तो हो गया थ्री माइनस। फिर क्यों आपका थर्ड पीरियड का है और ग्रुप नंबर सेकंड, मतलब ये मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम का कितना होता है, टू प्लस। तो आपका यहां से फॉर्मूला क्या बन जाएगा, क्यू थ्री पी टू, तो पी टू क्यू थ्री ये आ गया। Clear. Next, what are the correct order of basicity of hydroxide. Hydroxide की बेसिसिटी बतानी हो या ऑक्साइड की, आयनाइजेशन एनर्जी से बिल्कुल अपोजिट चलना है। तो यहाँ पे देखिए बेरिलियम से ज़्यादा आयनाइज, कम आयनाइजेशन एनर्जी मैग्नीशियम, मैग्नीशियम से कम होती है स्ट्रोंशियम, स्ट्रोंशियम बेरियम, एक तो ये सीक्वेंस सही आ गया, तो ये तो अपने आप ही गलत हो गया, इससे अपोजिट जा रहा है। फिर यहाँ पे देखो ये आपका नॉन मेटेलिक है तो ऐसे में ये आपका एसिडिक हो जाएगा, ये एम्फोटेरिक होता है, ये बेसिक, और ये आयनाइजेशन एनर्जी के सीक्वेंस से भी आप यहाँ पे पकड़ सकते हैं। तो फिर आपका कौन सा ठीक हो जाएगा, ये। तो ए और सी कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अपन बात करने वाले हैं, which of the following arrangement are according to given characters. कौन सा आपके करेक्टर के अकॉर्डिंग ठीक है वो देखना है। एसिड की स्ट्रेंथ, बिल्कुल एसिड की स्ट्रेंथ के लिए परफेक्ट ऑर्डर है। जैसे जैसे बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो जाएगी तो एसिड की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। वही थर्मल स्टेबिलिटी से अपोजिट चलती है, नीचे जाने पर थर्मल स्टेबिलिटी इनकी कम हो रही है तो रिड्यूसिंग नेचर आपकी इंक्रीज हो रही है।
बॉन्ड एनर्जी का गलत है, आपको पता है स्मॉल साइज होने से यहाँ पे, हालांकि small size bond dissociation energy की फेवरेबल कंडीशन है, उसको बढ़ाता है, लेकिन यहाँ पे लोन पेयर लोन पेयर काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा, जिस वजह से ये बॉन्ड इजी गोइंग ब्रेक हो जाएगा, ये आपका यहाँ पहुंच जाता है, तो ये वाला इनकरेक्ट हो गया। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एस करेक्टर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है, एस करेक्टर इसमें 50% है, इसमें आपके 33.3 और ये 25, तो ये आपका करेक्ट ऑर्डर। तो आपका ए बी और डी, तो ए बी डी कौन सा ऑप्शन है, fourth. Next question number 55, Na2CO3 can be manufacture, बिल्कुल ये सोल्वे प्रोसेस से बनाया जाता है, जबकि K2CO3 नहीं बना सकते, क्योंकि दोनों का इंटरमीडिएट क्या बनेगा, इसका सोडियम बाइकार्बोनेट, इसका पोटेशियम बाइकार्बोनेट, और फर्स्ट ए में बाइकार्बोनेट की सोल्युबिलिटी नीचे जाने पर इंक्रीज होती है, तो ये आपका रीजन रहेगा जिस वजह से आप सोल्वे प्रोसेस से KHCO3 नहीं बना सकते। Next, in which of the following change bond, change both bond order and magnetic nature are, ठीक है, तो यहाँ पे देखना है किसमें मैग्नेटिक बॉन्ड ऑर्डर और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी दोनों चेंज हो रही है, तो एमओटी अप्लाई करना है इस पे। तो आपको पता है इसका बॉन्ड ऑर्डर 2 आता है और इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना हो रहा है आपका 1.5। इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन 2 है और इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन 1 है, तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी चेंज नहीं हो रही, दोनों ही पैरामैग्नेटिक है। यहाँ पे देखें इसके पास भी अनपेड 1 होता है, इसके पास भी अनपेड 1 होता है। एमओटी से आप फिल करके देखना ये चीज़। तो यहाँ पे मैग्नेटिक प्रॉपर्टी चेंज नहीं हो रही, यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन 0 है, इसके पास भी अनपेड इलेक्ट्रॉन 0 है, लेकिन यहाँ पे देखा जाए अनपेड इलेक्ट्रॉन इसके पास 2 है, इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन 0 है, तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी चेंज होगी। बॉन्ड ऑर्डर इसका 2 है और इसका बॉन्ड ऑर्डर आपका कितना है 1, बॉन्ड ऑर्डर भी चेंज हो गया, तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, फोर्थ। एमओटी से सोल्व करके देखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूँ, in which of the following compound maximum lone pair present at central atom. ये ध्यान रखना है कि लोन पेयर कहां पर बात कर रहा है, सेंट्रल एटम पे। तो आपको पता है इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3d होता है, तो sp3d में 5 हाइब्रिड ऑर्बिटल है, तो 2 ही सिग्मा है, तो मतलब 3 लोन पेयर इसके पास पड़े हुए हैं। यहाँ पे बात करें C L F three, C L F three में अगर देखा जाए तो 7 और 3 10, sp3d hybridization है, 3 सिग्मा है, तो हाइब्रिड ऑर्बिटल 5 है, 3 सिग्मा है, तो लोन पेयर 2 ही बच गए, इसके पास लोन पेयर आपके कितने हैं, 2। I three के पास बात करें sp3d hybridization है, सिग्मा सिर्फ 2 है, तो 3 लोन पेयर बच गए 5 हाइब्रिड ऑर्बिटल में से, तो इन दोनों के पास 3 3 लोन पेयर है, तो आंसर कौन सा आ जाएगा, fourth. Which of the following is not linear, आपको पता है इसमें sp हाइब्रिडाइजेशन होगा तो ये लीनियर है, ClO2, sp2 hybridization है इसमें, क्लियर? ये आपको ध्यान रखना है। जो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसके पास वो हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं होता, तो sp2 hybridisation ही रहेगा इसके पास और ये वी शेप रहेगा। इसका ये जो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वे वह डी ऑर्बिटल में है और डी ऑर्बिटल का अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं होता। हाइब्रिडाइजेशन इसका sp2 रहेगा लेकिन वी शेप रहेगा, ये लीनियर तो नहीं हुआ। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? सेकंड। बाकी इसमें sp hybridisation है, लीनियर हो जाएगा। इसमें sp3d है, तीन लोन पेयर है और दो एक्सियल पे आयोडाइड और आयोडीन जुड़े हुए हैं। Which is an outer orbital complex. तो आप यहाँ पे देख ही लीजिए, सबको सोल्व करके देखना है, सीएफटी से देख लो, चाहे आप यहाँ से वीबीटी से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें देखा जाए तो ये आपका थ्री डी एट है और थ्री डी एट में जब भी चाहे स्ट्रॉन्ग फील्ड आए चाहे वीक फील्ड आए, अगर कोऑर्डिनेशन नंबर आपकी सिक्स है तो हमेशा ही S P three D two hybridisation होता है, आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनता है। पेयरिंग यहाँ पे करवा करके भी अनपेड नहीं हो पाता है, आपको पता हो तो। One two three four, one two three four five six seven eight, इसको पेयरिंग करवा भी देगा तो भी एक ही डी खाली हो पाए, जबकि डी दो वैकेंट चाहिए, इसलिए पेयरिंग करवाएगा ही नहीं, दो अनपेड पड़े रहेंगे इसके पास। नेक्स्ट यहाँ पे देखना है ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स दिया गया है तो हाइब्रिडाइजेशन, तो इसमें देखो, सॉरी इसमें आइसोमरिज्म पूछिए, ये आ गया सेम फेस पे, मतलब एडजेसेंट पोजीशन पे हैं सारे सेम लिगेंड, तो इसे फेस आइसोमर कहा जाता है। और अगर यहाँ बी आ जाता और यहाँ ए चला जाता तो इसे मर आइसोमर बोल देते, तो आपका कौन सा आ जाएगा? फेस आ जाएगा। Next, which of the following can not show linkage isomerism? Linkage isomerism arise due to ambidentate ligand. ये एम्बिडेंटेड है, ये एम्बिडेंटेड है, ये एम्बिडेंटेड है, ये आपका एम्बिडेंटेड नहीं है, तो ये लिंकेज शो नहीं करेगा। बाकी इसमें डोनर साइट एक बार नाइट्रोजन बनती है, एक बार ऑक्सीजन बनती है। इसमें डोनर साइट एक बार नाइट्रोजन, एक बार सल्फर, इसमें डोनर साइट एक बार कार्बन, एक बार नाइट्रोजन बन जाती है। ये कॉम्प्लेक्स दिया गया, आपको बताना कौन कौन सी आइसोमेरिज्म शो करता है। सपोज करो Cl अंदर आ गया और NO2 बाहर चला गया, आयनाइजेशन। NO2 ambidentate है, एक्सचेंज हो गया, डोनर साइड नाइट्रोजन की जगह ऑक्सीजन आ गया, linkage. MA4B2 type का है तो GI, सिस और ट्रांस। OI ये देता नहीं, हाइड्रेटेड वाटर का मॉलिक्यूल है नहीं, पॉसिबल नहीं है। अगर अमोनिया लिक्विड फॉर्म में ये आपका इंटरस्टिशियल स्पेयर में जाता है, लेकिन फिर इसको अंदर लाना पड़ेगा, तो बिना आयनाइजेशन स्पेयर के इंटरस्टिशियल स्पेयर वैसे पॉसिबल नहीं है। कोऑर्डिनेशन के लिए दो कोऑर्डिनेट स्पेयर चाहिए, तो कुल मिलाकर के ये जीआई देगा, लिंकेज देगा और आयनाइजेशन देगा। तो linkage, ionization, linkage, ionization and geometrical, ये आ गया। कौन सा आ जाएगा? थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं। हम्म, electron present in penultimate orbit of coinage metals are. Coinage metal कौन सी है आपकी? कॉपर, एजी और आपका एयू। पेनल्टीमेट का मतलब है एन माइनस वन सेल में, तो इनके एन माइनस वन में देख लो, एन माइनस वन में डी भी इनका कंप्लीटली फिल्ड होता है, एन माइनस वन का पी कंप्लीटली फिल्ड होता है, एन माइनस वन का एस कंप्लीटली फिल्ड होता है। तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? 18। कॉन्फ़िगरेशन से पता चल जाता है ये चीज। Purest form of iron, wrought iron, सबसे कम कार्बन इसी में होता है, इंप्योरिटी भी सबसे कम होती है। फिर इससे थोड़ा ज़्यादा आयरन आपका स्टील में मानते हैं, फिर कास्ट में सबसे ज़्यादा पिग आयरन में रोट आयरन होता है, इसका 0.1 के आसपास ही होता है। Which process represent the equation, ये इक्वेशन कौन सी प्रोसेस को, तो ये वॉन ऑर्केल प्रोसेस है। मतलब कि जब इंप्योरिटी और आपकी, अ, मेटल दोनों ही नॉन वॉलेटाइल है, तो बाहर से ऐसा सब्सटेंस मिलाया जाता है जो मेटल के साथ मिलकर के उसको वॉलेटाइल बना देता है, और फिर हाई टेम्परेचर पे हीट करेंगे तो वो जो बाहर सब्सटेंस मिला गया वो तो हट जाएगा और प्योर मेटल आपके पास बच जाएगी। पहला टेम्परेचर लो होता है, दूसरा टेम्परेचर आपका हाई होता है, वॉन ऑर्केल प्रोसेस है। निकल के लिए ये काम में लेते हैं तो कार्बोनाइल यूज होता है, उसको मंड प्रोसेस बोला जाता है। नेक्स्ट, यहाँ पे सिंपल सा क्लियर है, ऑक्सी एसिड है, इसको अगर हीट करेंगे तो एच टू ओ निकलेगा, तो एच टू ओ निकलेगा, ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज होगी नहीं तो प्लस फाइव वाला ही बनाएगा। लिमिटेड क्वांटिटी में वाटर के मॉलिक्यूल मिल रहे हैं, तो ये भी आपका वाटर के मॉलिक्यूल को ऑब्जर्व करके एच पी ओ थ्री, इसकी भी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं होगी, प्लस फाइव का प्लस फाइव में ही रहेगा। तो आपका कौन सा आ जाएगा, एच पी ओ थ्री और एन टू ओ फाइव। नेक्स्ट की बात करें, सी एल टू, एक बार कोल्ड डाइल्यूट एन ए ओ एच लिया है, कोल्ड और डाइल्यूट दोनों में डिस्प्रोपोर्शनेशन होगा, लेकिन जब कंसंट्रेट कंडीशन होगी ना तो ऑक्सीडाइज थोड़ा ज्यादा हो जाएगा। तो पहले वाले में इसमें बनेगा एन ए ओ सी एल और इसमें बन जाएगा N A C L O three, plus five तक चला जाएगा। ये रहा, कौन सा आंसर हो जाएगा आपका, फोर्थ आंसर हो जाएगा। तो ये आपका इनऑर्गेनिक का पार्ट था। I hope बस एग्जाम तक आपको टिके रहना है, अच्छे से तैयारी करनी है। CLC आपके साथ पूरी तरह से थी, है और रहेगी। ओके, thank you, जय CLC।
Hi students, DANGAL5 full syllabus test 9th जुलाई। हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं फिजिकल CHEMISTRY वाले पार्ट के पेपर को, ठीक है।
यहां पर हमारे पास पहला 63 नंबर क्वेश्चन गिवन है सेक्शन ए में। फॉर द गिवन रिएक्शन हमें आर्सेनिक सल्फाइड का इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करना है। देखते हैं आर्सेनिक सल्फाइड के साथ क्या हो रहा है भाई। यहां पर आर्सेनिक सल्फाइड As2S3 convert हो रहा है S plus AsO4 minus three में, ठीक है। यहां पर अगर हम लोग देखें तो कह सकते हैं हम लोग ट्वाइस ऑफ आर्सेनिक, इस मॉलिक्यूल के अंदर देखना बेटा, twice of arsenic 3 positive that is converted into AsO4 minus three. Let balance the arsenic atom, तो यहां पर हम लोग दो लगा देंगे, ठीक है बेटा। यहां पर अगर देखें तो टोटल ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, प्लस सिक्स, और यहां पर टोटल ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, प्लस एट। जो नेट चेंज हमारे पास, टोटल नंबर ऑक्सीडेशन नंबर हमारे पास है यहां पर प्लस टेन। जो नेट चेंज आया वो यहां पर आर्सेनिक के रिस्पेक्ट पे कितना आ गया बेटा, फोर, तो that is the N one, ठीक है। अगर हम लोग सल्फाइड के रिस्पेक्ट पर देखें तो हमारे पास है तीन सल्फाइड माइनस टू, कन्वर्ट किसमें हो जाएंगे, थ्री सल्फर में। यहां पर क्या था, माइनस सिक्स और यहां पर जीरो, तो नेट चेंज कितने का आ गया बेटा, सिक्स का, तो यहां पर एन टू हमारे पास आ गया सिक्स। आर्सेनिक के, आर्सेनिक सल्फाइड में आर्सेनिक का भी ऑक्सीडेशन हो रहा है और सल्फर का भी ऑक्सीडेशन हो रहा है, और जब किसी भी कंपाउंड के दो एलिमेंट का ऑक्सीडेशन होता है तो उस कंपाउंड के एन फैक्टर को हम लोग कैलकुलेट करने के लिए यूज करते हैं बेटा N one plus N two, ठीक है। तो यहां पर हमारे पास कितना आ गया भाई, N one plus N two बराबर, that is four plus six and that is equal to ten. अब हम लोग इक्विवेलेंट वेट निकाल लेंगे आर्सेनिक सल्फाइड का, A S two S three molar mass divide by N factor that is ten, तो आ जाएगा equivalent weight is equal to M by ten, और एम बाई टेन हमारा कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन है, मतलब यहां का हमारा सेकंड ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 दिया गया है कि एट लो प्रेशर CH4 के लिए कौन सा वॉन्डरवाल इक्वेशन सही रहेगा। बेटा लो प्रेशर की कंडीशन पर हम लोग वॉल्यूम करेक्शन को निग्लेजिबल मान लेते हैं, क्योंकि अगर प्रेशर बहुत कम है तो वॉल्यूम बहुत क्या है भाई ज्यादा, तो वहां पर वॉल्यूम करेक्शन को निग्लेजिबल माना जाता है। मतलब जो वॉन्डरवाल इक्वेशन थी हमारे पास P plus A upon V square V minus B एक मोल के लिए is equal to R T, ठीक है। उसके लिए हम लोग क्या यूज कर सकते हैं बेटा, इसको टर्म्स को हम लोग बी को निग्लेजिबल मानेंगे तो हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी P plus A upon V square into V is equal to क्या बेटा, आर टी। Now we का अंडर मल्टीप्लीकेशन कर दें तो हमारे पास आ जाएगा P plus A upon V is equal to R T. Now under that is P V, ये आ जाएगा हमारे पास क्या बेटा, P V is equal to R T minus A upon क्या बेटा, वी। ये वाला टर्म्स उधर चला जाएगा, तो यहां से हमारे पास ये फाइनल इक्वेशन हमें मिल जाएगी। ठीक है, देखते हैं इसमें कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ऑब्वियस सी बात है सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, तो इसका सेकंड आंसर हमारा क्या आएगा बेटा, करेक्ट आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है कि the heat of combustion of methane C two S six and hydrogen are given, which of the following is the most efficient fuel. देखो बेटा, हाइड्रोजन के रिस्पेक्टिव मोस्ट एफिशिएंट फ्यूल का मतलब होता है जहां पर मास परसेंट हाइड्रोजन का सबसे ज्यादा है। उसके अलावा हम लोग निकालते हैं fuel efficiency, that is eta is equal to del H of combustion upon molar mass. यहां से हम लोग फ्यूल एफिशिएंसी को कैलकुलेट करते हैं। तो आप जब फ्यूल एफिशिएंसी को कैलकुलेट करोगे तो सबसे मैक्सिमम फ्यूल एफिशिएंसी हमारे पास हाइड्रोजन के लिए आएगी, तो हमारा सबसे करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा बेटा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number now question number 66। Question number 66 की तरफ मूव करें तो हमारे पास दिया हुआ है for a given reaction PCl5 का डिसोसिएशन हो रहा है और वो कन्वर्ट हो रहा है PCl3 plus Cl2 में। The total pressure is P necessary to to obtain 50% dissociation of PCl5 is numerically equal to. Now हम लोग वही अपना PCl5 को डिसोसिएट किया, that is convert into PCl3 plus Cl2। ठीक है बेटा, इसका 1 मोल, नाउ ये जीरो था, अब बोल रहा है 50% डिसोसिएशन हो गया, मतलब ये अल्फा 0.5, ये भी 0.5 और ये हो गया 1 माइनस 0.5 एंड your valuation is यहां पर कितनी आ गई, 0.5। अब बेटा अगर हम लोग इसकी केपी इक्वेशन को नोट डाउन करें तो केपी इक्वेशन हम लोग क्या लिख सकते हैं भाई, केपी इक्वेशन इसकी आ जाएगी केपी बराबर, ठीक है बेटा, मोल फ्रैक्शन इसका कितना हो जाएगा, इसके लिए मोल फ्रैक्शन हमारे पास आ जाएगा x of PCl3 that is equal to total moles कितने हो गए 1.5, 0.5, 0.5, 0.5, that is equal to 0.5 upon 1.5, same here 0.5 upon 1.5, same here 0.5 upon 1.5। तो इसको लिख सकते हैं 0.5 upon 1.5 into P, pressure of PCl3, 0.5 upon 1.5 into P, that is pressure of Cl2, 0.5 upon 1.5 into P, that is for the PCl5। ये और ये टर्म्स कैंसिल हो जाएगा और 0.5 अपॉन 1.5 हमारे पास पता है 1/3 है, तो केपी बराबर कितना आ जाएगा बेटा, P by three. Now the P can represented as 3 KP और हमारा करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा फर्स्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है which of the following pH is equal to 10। किसके केस में pH is equal to 10 है? बहुत ही केयरफुली देखना है, इसको गलती से pH is equal to 10 मत कर देना। क्यों? क्योंकि ये HCl है भैया, HCl कभी भी एसिड का पीएच 7 से कम नहीं, 7 से कम ही होगा, कभी भी हम लोग उसको 7 से ज्यादा पीएच नहीं बना सकते। कई बच्चे यहाँ पे गलती करेंगे और बोलेंगे भाई कि नहीं सर दोनों में तो आ रहा है। यहां पर देखते हैं दूसरा ऑप्शन हमारे पास क्या है, NaOH। NaOH को डिसोसिएट करो, क्या बना, Na positive plus क्या बेटा 1 OH negative. Now OH negative concentration कितनी मिल गई बेटा, that is equal to 1 into ten power minus four. Now calculate the pOH, you know that pOH is equal to minus of log concentration of OH negative ion. Your, your value is minus of log 1 into 10 power of minus 4. You all can solve this equation and get pOH is equal to क्या बेटा 4, and then pH बराबर 14 minus क्या बेटा 4, and you get value, value 10. So जिसकी pH 10 है वो सॉल्यूशन कौन सा है, 1 into ten power minus four M N A O H का जो सॉल्यूशन है, NaOH का जो विलयन है उसका पीएच क्या है बेटा 10। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है टेट्रागोनल क्रिस्टल के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है। टेट्रागोनल क्रिस्टल में अपन बोलते हैं A is equal to B but not equal to C, alpha is equal to beta is equal to gamma and is equal to 90. All angles are 90, two edges are, two dimensions are equal but another dimension is not equal with 2. Okay, so your answer is second answer. ठीक है, A is equal to B but not equal to C, alpha is equal to beta is equal to gamma and your answer is 90. Good बेटा। Okay, next question देखते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है which of the following solution 1 molar will having the maximum freezing point assuming the equal ionization of each। सभी के केस में अगर हम लोग आयनाइजेशन को सेम मान लें, यहां पर आयनाइजेशन का एक्सटेंट सेम है, जितना परसेंट एक आयनाइज हो रहा है उतना ही बाकी सभी आयनाइज हो रहे हैं। हम लोग को पता है freezing point del TF of solution, not del TF, TF of solution is inversely proportional to I. क्यों? क्योंकि हम लोगों को पता है, हम लोग पढ़ते हैं डेल टीएफ बराबर I into K F into M. तो यहां पर डेल टीएफ क्या होता है? डेल टीएफ होता है T naught minus T S is equal to I into K F into M. तो यहां से रिलेट कर सकते हैं क्या भाई, T S is inversely proportional to I. I की वैल्यू जितनी कम होगी जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा सॉल्यूशन का क्या होगा, उतना ज्यादा। मैक्सिमम फ्रीजिंग पॉइंट, यहां पर देखो कितने डिसोसिएटिव पार्टिकल बने, चार, ऑब्वियस सी बात है आई ज्यादा होगा। यहां पर डिसोसिएटिंग पार्टिकल कितने बन गए, तीन, आई और, और, और कम होगा। यहां पर डिसोसिएटिंग कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, यहां पर डिसोसिएटिंग पार्टिकल कितने बन गए, दो, आई और कम होगा। और यहां पर किसी तरह का आयनाइजेशन पॉसिबल नहीं है, मतलब आई की वैल्यू यहां पर क्या होगी भाई, सबसे कम होगी। तो हमारा आंसर क्या आएगा, फोर्थ, जिसका फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, सबसे मैक्सिमम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है, the charge required for the reduction of one mole of Cr2O7 minus two तो Cr, तो ये देख सकते हैं बेटा Cr2O7 minus two convert in form of Cr3 positive, net again balance किया हमने क्रोमियम को, यहां पर total oxidation state plus twelve, दोनों क्रोमियम लेंगे कंपाउंड के अंदर, यहां पर total oxidation state plus six, net change कितने का आ गया, सिक्स का, तो एन फैक्टर कितना आ गया, सिक्स। तो जो चार्ज रिक्वायर्ड होगा Q, that is equal to number of electron multiply by nine six five double zero coulomb, ठीक है, फाइव डबल जीरो कूलाम। तो आपका आंसर आ जाएगा six into nine six five double zero coulomb. Okay, and your answer is fourth option. Okay, next करते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है। क्वेश्चन कह रहा है आर्सेनिक सल्फाइड कोलाइड में सबसे पहले अधिशोषित करेगा, the colloid of sol of the arsenic sulphide first absorb. Obvious सी बात है, arsenic sulphide it is a negatively charge colloid, so it absorb S two negative. आपका आंसर क्या आ जाएगा बेटा, सल्फाइड आयन। ओके, नेक्स्ट देखते हैं अगला question. Two, uh, eight gram of the radioactive isotopes has the half life period ten hour, then the half life of the two gram for the substance. बेटा यहां पर एक कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिंपल सी चीज है, हम लोग को पता है radioactive disintegration, radioactive disintegration जो होता है that is the first order of kinetics reaction. ये first order of kinetics reaction है और first order of kinetics reaction के लिए हम लोग लिखते हैं K is equal to zero point six nine three upon T N the half, means T N the half is independent with the quantity of substance. Initial concentration से उसका कोई लेना देना नहीं है। तो भैया मैंने आठ ग्राम लिया था या दो ग्राम लिया था, हाफ लाइफ क्या रहेगा, टेन ग्राम। तो आंसर क्या आ जाएगा भाई, आ, जो हाफ लाइफ आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, टेन आवर। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा, थर्ड। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है for the given standard reaction. ठीक है, हमारे पास जो टारगेट इक्वेशन है वो क्या है, MnO2 convert in form of Mn2 positive. Let's check the number of electron change. यहां पर प्लस फोर, यहां पर प्लस टू, एन कितने आ गए बेटा, टू। अब देखते हैं कि इन दोनों इक्वेशन से हम लोग इसको कैसे ऑप्ट कर सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दें तो आपने पढ़ा था ना, del G of the target equation is equal to del G one plus minus del G two, जिससे हम लोग ई not of cell निकालते थे। वहीं से हमारा एक शॉर्ट फॉर्मूला आ जाता था, E of cell जो टारगेट इक्वेशन का होगा that is equal to N one E one, क्योंकि ऐड कर रहे हैं तो प्लस लगा देंगे, सब्ट्रैक्ट करते तो माइनस लगा देते, N two E two upon N, N क्या है, change in electron for the, uh, target equation. Okay, now N one E one, N one कितना है बेटा वन, ये प्लस फोर था और यहां पर क्या है भाई प्लस थ्री, एन वन बराबर क्या आ गया बेटा वन, तो ये आ जाएगा हमारे पास one into zero point nine five plus N two देखते हैं यहां पर क्या है बेटा प्लस थ्री, यहां पर क्या है प्लस टू, तो एन टू भी क्या आ गया बेटा वन, प्लस हमारे पास क्या आ गया वन इंटू पोटेंशियल कितना है वन पॉइंट फाइव वन, इसके लिए कितना इक्वेशन आया था टू डिवाइड बाई टू, और ये सॉल्व करोगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा प्लस का two point, uh, two point four six divide by two, और फाइनल आंसर आ जाएगा वन पॉइंट टू थ्री। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, uh, I think, uh, organic chemistry से है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following is incorrect for the ideal solution. कौन सा आइडियल सॉल्यूशन के लिए इनकरेक्ट है? आप सभी लोगों को पता है कि आइडियल सॉल्यूशन ऐसा सॉल्यूशन होता है जिसमें डेल we of mixing भी जीरो होता है, डेल एच ऑफ मिक्सिंग भी जीरो होता है, लेकिन सॉल्यूशन के बनने के लिए, मतलब आइडियल को एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं भाई। आइडियल सॉल्यूशन के लिए आइडियल के जो इंपॉर्टेंट कंडीशन है, del H of mixing that is zero, del V of mixing that is zero, but the formation of solution is spontaneous. It mean to say that del G of mixing less than zero and del S of mixing must be greater than zero. ये चार टर्म्स हमको याद रखने हैं, बार-बार क्वेश्चन इनसे आता है। किसी भी आइडियल सॉल्यूशन के लिए बात करेंगे, del H of mixing zero है, डेल we of mixing zero है, Gibbs free energy change of the mixing less than zero है, जिसकी वजह से प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है, और एंट्रोपी चेंज क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, एंट्रोपी इंक्रीज कर रहा है। नाउ अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आदर्श विलयन के लिए निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? Which one of the following statement is incorrect regarding the ideal solution? Okay, पहला स्टेटमेंट है del H of mixing is zero, del V of mixing is zero, very true, ये बिल्कुल सही है। Del V of mixing is zero, del S of mixing is greater than zero, it is true. Del H of mixing is greater than zero, भैया पंगा हो गया। डेल एच ऑफ मिक्सिंग क्या होता है, जीरो होता है, मतलब ये हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है और इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही हमें पहचानना था, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड। और फोर्थ हमारे पास क्या है, del G of mixing is negative and del S of mixing is greater than zero, मतलब फोर्थ ऑप्शन भी सही है। हमारा इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है बेटा, that is third. Okay, next देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है कि <clears throat> ये हमारे पास डेल एच की वैल्यू दे रखी, बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है, गड़बड़ मत करना, कई बार गड़बड़ करते हैं। डेल एच की यूनिट है किलो जूल, डेल एस की यूनिट है जूल, ध्यान रख लेना, बाकी सबको सब कुछ आता है। बोला है किस कंडीशन पर फ्री एनर्जी चेंज क्या हो जाएगा, जीरो। तो फ्री एनर्जी चेंज जीरो होने का मतलब डेल जी बराबर del H minus T del S. बोल रहा है भैया डेल जी को क्या कर दो, जीरो। तो ये कर दिया हमने जीरो, जीरो बराबर क्या आ गया, del H minus T del S. ठीक है, तो बेटा यहां से क्या आ जाएगा, टी बराबर, टी बराबर क्या आएगा, del H upon del S. ठीक है, del H upon del S करोगे, डेल एच की वैल्यू कितनी दे रखी है, thirty, thirty point five six kilo joule में, और ये कितनी दे रखी है बेटा मेरे पास, that is sixty six, किसमें है, जूल में। तो इंटू टेन पावर ऑफ क्या कर दो, माइनस थ्री, और सॉल्व करके निकालोगे तो आंसर आएगा 463 kelvin, and your answer is first. First option आपका क्या हो जाएगा बेटा, करेक्ट। क्लियर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, a solution of 0.01 M K I, 0.1 M K C L solution में हम लोगों ने if the solid AgNO3 is added to the solution what is the I negative where AgCl begin the precipitation, जहां पर AgCl का हमारा प्रेसिपिटेशन स्टार्ट हो जाए उसको हमें निकालना है। ठीक बात है, देखते हैं। देखो बेटा ऑब्वियस सी बात है, यहां पर AgCl का हमारे पास केएसपी दिया हुआ है, प्रेसिपिटेशन स्टार्ट वहां पर होता है जब हम लोग केएसपी की वैल्यू आयनिक प्रोडक्ट के बराबर हो जाती है। That point where whenever the Ksp should be equal to the ionic product of the salt, ionic product of the ions of the salt, then at that particular condition the precipitation just start. जब आयनिक गुणनफल हमारी जो विलेयता गुणनफल है उसके बराबर आ जाता है, वहां से प्रेसिपिटेशन हमारा स्टार्ट होता है। तो हमें Ki के प्रेसिपिटेशन, KCl का प्रेसिपिटेशन स्टार्ट करना है और हमें I negative की कंसंट्रेशन निकालनी है। देखो बेटा, अगर मैं केएसपी ऑफ क्या लिखता हूं, AgCl, तो केएसपी ऑफ AgCl क्या आएगा भाई, केएसपी ऑफ AgCl आएगा active mass of AgCl into active mass of Cl negative. Cl negative की कंसंट्रेशन 0.1 दे रखी है, Ag positive की कंसंट्रेशन यहां से निकाल लेते हैं। तो केएसपी कितना दिया था बेटा, केएसपी है 1.8, क्योंकि यहीं से तो आ रहा है, इंटू टेन पावर माइनस टेन। ठीक है, Ag positive की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी इंटू Cl negative की कंसंट्रेशन क्या हो गई, टेन पावर माइनस वन। इसको इधर ले आओगे तो Ag positive की कंसंट्रेशन क्या मिल जाएगी, 1.8 into ten power minus ten. They are available for the precipitation. Okay, now put in the K C, Ksp of AgI, Ksp of AgI that is equal to active mass of Ag positive, and we want to calculate the I negative concentration that is required for the precipitation. Okay, AgI का Ksp कितना दे रखा है, that is 1.5 into 10 power minus 16 is equal to 1.8 into 10 power minus 10 into I negative concentration. If we want to calculate the I negative concentration, the equation become 1.5 into 10 power minus 16 divided by 1.8 into 10 power of minus 10, minus 10 no, minus 9. ये minus 9 मिला था ना हमें, यहाँ से हमारे पास minus 9 बन गया, ये इधर चला गया, that is minus 9. And by this calculation you get your answer, and the answer is I negative concentration should be equal to 8.3 into 10 power minus 8. Okay, ये ऊपर जाएगा तो 7 बन जाएगा और 0.8 के समथिंग आएगी, तो हमारे पास करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा बेटा, fourth. Fourth is the correct answer. Okay, now move towards the question number 99. Move towards the question number 99. Okay, in this particular question, the electrolysis of dilute aqueous solution of NaCl as well carried out by the 10 milliampere current, the time required for the liberation of 0.01 mole of H2. Okay, whenever the H2 is liberated, जब कभी भी हाइड्रोजन गैस मुक्त होगी, कैसे मुक्त होगी? Twice of H positive plus 2 electron यहां पर क्या बनाएगा बेटा, H2. Means N number of electron required, that is equal to 2. Okay, you all know that the first law of Faraday's, first law of Faraday क्या था? W बराबर MIT upon N into 96500. Okay, okay, M को इधर ले आओ, क्या बन गया बेटा, W by M is equal to IT upon N into 96500. Okay, W by M क्या होता है, मोल, I क्या है, मिली एम्पियर में करंट, करंट दे रखा है, इंटू टी एम्पियर में current upon N into 96500. ठीक है, now put the value, mole कितने दे रखे हैं भाई हमारे पास, 0.01, आई हमें दिया हुआ है कितना, 10 मिली एम्पियर, मतलब 10 इंटू टेन पावर माइनस 10 इंटू क्या दिया हुआ है बेटा, हमें आज टाइम को निकालना है, टाइम निकाल लेंगे, n into क्या भाई, n की वैल्यू कितनी रखी थी, तो 2 रख दिया, 96500। कैलकुलेट करोगे तो t बराबर फाइनल हमारे पास आ जाएगा 19.3 into ten power 4 second. I think समझ आ गया होगा, ठीक है। Now move towards the 99 to 100 number question.
Okay, very good. That is also very important conceptual question. NEET के लिए बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत है। तो ये जितना भी पूरा हमारा फिजिकल CHEMISTRY का दंगल में क्वेश्चंस आ रहे हैं, लगभग लगभग इनसे ही सिमिलर या हो सकता है 100% सिमिलरिटीज आपको अपने NEET एग्जामिनेशन में दिखाई देगी। तो प्लीज दंगल पर बहुत अच्छे से फोकस करें, क्योंकि दंगल पर फोकस करके आप अपने फुल सिलेबस को कंप्लीट रिवीजन कर सकते हो और कंप्लीट आप कंसेप्चुअल एरर्स को हटा सकते हो। तो प्लीज अपनी कंसेप्चुअल एरर को हटाते चलें, जो जो आपको कंसेप्ट के क्वेश्चंस मिलते चल रहे हैं। यहां पर कंडक्टिविटी ऑफ केसीएल दे रखी है 20 degree centigrade is this one, that is 0.0212 siemens centimetre inverse. Siemens centimetre inverse सीधे क्या बता रहा है, ये कप्पा है, स्पेसिफिक कंडक्टिविटी है। The resistance of the cell containing 55 ohm, the cell constant and the molar conductivity. हमने पढ़ा था kappa is equal to 1 upon R into cell constant, that is G. ठीक है, तो यहां से सेल कांस्टेंट निकालोगे तो सेल कांस्टेंट G बराबर क्या आ जाएगा, कप्पा इंटू आर। कप्पा कितना दे रखा है बेटा, दैट इज 0.0212, ठीक है, that should be multiplied by 55 and you get your answer 1.166। तो ये हमारे पास क्या आ गया, cell constant, that is the cell constant, that is the cell constant. Okay, now और we want to calculate the molar conductivity. Molar conductivity lambda m is equal to kappa into 1000 divided by molarity. अब हमें पता है कि केसीएल के लिए एन फैक्टर 1 होता है, तो जो मोलैरिटी है वही नॉर्मेलिटी है। ओके, तो के कप्पा कितना था, 0.0212 into 1000 divide by molarity 1 by 10। यहां से जब सॉल्व करोगे तो आंसर हमारे पास आ जाएगा कितना बेटा, 212, ठीक है, siemens square mole inverse. Okay, so आपका आंसर क्या आ जाएगा बेटा, सेकंड। आई होप आप सभी ने पूरे डीसीएम दंगल में, अ, जो दंगल 5 है उसके क्वेश्चंस को अच्छे से समझा होगा, अच्छे से करेंगे और जहां भी प्रॉब्लम आएगी उसको देखेंगे। आई होप सबका पेपर बहुत बेहतर गया होगा। All the best for your coming examination. Thanks.